Hey guys, welcome to channel and I am Ravi Raj. और आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ अपने road trips के बारे में कि हम लोग road trips कैसे प्लान करते हैं और इसके लिए क्या-क्या तैयारी करते हैं। और ये वीडियो उनके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा जो अक्सर इस तरह के सवाल मेरे से पूछते भी हैं और जिनके मन में ये जिज्ञासा रहती है कि road trips पर फैमिली के साथ कैसे जाएँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, अगर अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके हमें बताना और आपकी कोई भी क्वेरीज हो वो ज़रूर comment section में लिखें, मैं टाइम मिलते ही रिप्लाई करूँगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट ये है कि आप अपने फैमिली मेम्बर से पूछिए कि क्या वो road trips पर जाने के लिए मेंटली रेडी हैं, क्योंकि ऐसा है कि आप अकेले तो जाने वाले हैं नहीं, तो सबकी राय लीजिए, बच्चों की, वाइफ की। हो सकता है किसी को प्रायर एक्सपीरियंस अच्छा ना रहा हो road trips पे, बहुत लोगों को कार वार में उल्टियाँ आती हैं, तो सबसे थोड़ा सा एक अंडरस्टैंडिंग बनाइए कि road trip पे जाने के लिए वो मेंटली रेडी हैं कि नहीं है। तो ये, ये नो डाउट road trip से बहुत मज़ा आता है, आपके पास कार होने से बहुत फ्लेक्सिबिलिटी होती है, आप नई नई जगहों पे जाते हैं, रास्ते में जहाँ मन करे रुकते हैं, जहाँ मन करे खाते हैं, वो चीज़ें ट्रेन और बस में और फ़्लाइट में पॉसिबल नहीं है। तो ये सारी चीज़ें तो हैं ही, बट छोटी मोटी प्रॉब्लम्स भी आती हैं। जैसे ट्रेन्स में आपको अटैच टॉयलेट मिलता है या फ़्लाइट में, लेकिन भाई अब गाड़ी में तो पॉसिबल नहीं है, तो गाड़ी में आपको रास्ते में हो सकता है हाईवे पर अच्छे जगह टॉयलेट्स ना मिले, अच्छा खाने पीने का फिर जगह ना मिले। तो सबको ध्यान में रखते हुए पहले फैमिली मेम्बर्स को रेडी कीजिए कि वो रेडी हो जाए। एक बार सब एक साथ रेडी हो जाएंगे तो आपका एक्साइटमेंट लेवल ऐसे ही बिल्डअप हो जाएगा जाने के लिए। तो आप कभी थोड़ा सा डाउन भी होंगे तो बाकी की फैमिली मेम्बर्स आपको सपोर्ट करेंगे और आपको जो है आपका इंथो जो है वो बना के रखेंगे। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। एक बार आपने डिसाइड कर लिया फैमिली ने कि हाँ road trip पे जाना है, तो सेकंड चीज़ आती है डेस्टिनेशन, कहाँ जाना है। तो डेस्टिनेशन कोई ऐसा चूज़ कीजिए जहाँ आप पहले नहीं गए हैं या जो भी आपके मन में था कि यहाँ पर बहुत दिन से जाना है। अगर आप न्यू हैं road trips पे तो destination I I would suggest कि ऐसा चूज़ करें जो विद इन 200 टू 500 किलोमीटर हो, जहाँ आप एक दिन की जर्नी में पहुँच जाए। ठीक है, बहुत दूर के डेस्टिनेशन शुरू में ना प्लान करें।
अच्छा, जब आप थोड़े पुराने हो जाए, कुछ महीने कुछ साल आप road trips कर ले, तब आप बड़े बड़े दूर दूर के डेस्टिनेशन प्लान करें। जैसे हम लोग पटना से गोवा चले जाते हैं, पटना से हैदराबाद चले जाते हैं, जहाँ दो दो तीन तीन दिन की लगातार जर्नी हो। ये सब आप दो चार साल के बाद स्टार्ट करें, शुरू में ना करें। उसमें आपको बहुत सारे एक्सपीरियंसेस सीखने को मिलेगा, एक्सपीरियंसेस से कि क्या क्या road trips में गलतियाँ होती हैं, ठीक है, फैटिग आता है, रात को नींद ना आने पर फिर कैसे मैनेज करते हैं, तो ये सब आप एक दो साल के अंदर जो है वो सीख जाएंगे, बॉडी एडजस्ट हो जाएगी उसी हिसाब से। तो एक बार आपका डेस्टिनेशन फाइनल हो गया तो फिर आते हैं थर्ड पॉइंट पे कि जाने के लिए सबसे ज़रूरी है पैसा। तो फाइनेंसिंग कैसे करेंगे? तो फाइनेंसिंग देखिए मैं कैसे करता हूँ, मैं समझा देता हूँ। मैं बीच बीच में अपने नेट बैंकिंग में आरडी करता रहता हूँ, ठीक है, रिकरिंग डिपॉजिट दो हज़ार पाँच हज़ार की अगर आपने छः छः महीने की आरडी कर दी तो पाँच हज़ार का आरडी आपका छः महीने में थर्टी थाउजेंड हो गया, प्लस कुछ इंटरेस्ट आ जाएगा, thirty thousand six hundred seven hundred types आता है। बट वो इंटरेस्ट के लिए मेनली आरडी नहीं किया जाता है। हर छः छः महीने के ब्लॉक पे अगर आप इस तरह से थर्टी थर्टी थाउजेंड का कर ले या और अमाउंट बढ़ा दे टेन थाउजेंड तो सिक्सटी थाउजेंड हो जाएगा। तो ये जो आरडी जब मेच्योर होकर आपके अकाउंट में आएगी एक मुश्त, तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और ये पर मंथ कटता रहेगा आपके जो भी ये सैलरी से या इन्वेस्टमेंट से, तो आपको उतना पिंच भी नहीं करेगा। तो ऐसे ही ऐसे ही आप जो है दो तीन आरडी अलग अलग टाइम के लिए बना दे कि जैसे दशहरे में जाना अक्टूबर में, तो उसके लिए आरडी मार्च से स्टार्ट कर दी ताकि वो अक्टूबर में मेच्योर होकर पैसा आ जाए। होली के समय मार्च में जाना है तो सितंबर में आरडी स्टार्ट कर दी छः महीने की। आरडी बड़ी लंबी ना करें, छोटी छोटी करें। इसके अलावा बाकी आपके पास अगर पहले से कुछ है म्यूचुअल फंड्स वगैरह तो वहाँ से भी आप कुछ मैनेज कर सकते हैं, या थोड़ी बहुत सेविंग्स है तो वहाँ से निकाल सकते हैं। फिर आते हैं चौथी बात पे कि जहाँ जाना है वहाँ का रूट प्लान करें। कि सपोज़ आप दिल्ली से निकल रहे हैं और आपको दिल्ली से मसूरी जाना है, तो एक बार गूगल में सर्च करें रूट, गूगल आपको दो तीन रूट दिखाएगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि जो शॉर्टेस्ट रूट दिखाए वही सही हो, उस रूट में आने वाले शहरों को देखें, वहाँ पे आप चेक कीजिए गूगल में जूम करके कि कहाँ कहाँ फोर लेन है, कहाँ टू लेन है। फिर उस रूट पे जाने का वो अप्रॉक्सीमेटली ट्रैवल टाइम दिखाएगा, six hours, seven hours, eight hours. उसको दिन में दो तीन बार अलग अलग टाइम पे चेक कीजिए कि अगर रात में आठ बजे निकलते हैं तो क्या टाइम दिखा रहा है, सुबह चार बजे निकले तो क्या टाइम दिखा रहा है, दिन में अगर बारह बजे निकले तो क्या टाइम दिखा रहा है। इससे आपको ट्रैफिक कंडीशन का आइडिया लग जाएगा। और गूगल में ट्रैफिक भी दिखाता है, तो आप बीच बीच में जूम करके आप देख सकते हैं कि दिन में दो बजे फला जगह से क्रॉस करने पे कितना ट्रैफिक रहता है, रेड है, ग्रीन है, ऑरेंज है। तो इससे आपको प्लानिंग में बहुत हेल्प मिलेगी। दूसरा, आप जहाँ पहुँचने वाले हैं वहाँ का स्टे हो सके तो पहले से बुक कर ले। अगेन यही उनके लिए है जो road trips में नए हैं। हम लोग तो क्या है कि अब काफ़ी पुराने हो गए तो हम लोग बिना बुकिंग के भी चले जाते हैं और हमें पता रहता है कि कहाँ रुकना, कैसे रुकना, कैसे मैनेज करना है।
और कभी-कभी रात में हम लोग कार में भी स्टे कर जाते हैं अगर लॉन्ग जर्नी है तो। लेकिन न्यू जो लोग हैं उनके लिए सजेस्ट करूंगा कि एडवांस में बुकिंग कर लें, उसके लिए बहुत सारी बुकिंग वेबसाइट्स हैं, उनका सहारा लें, उस पर रिव्यूज़ पढ़ें और जहां रिव्यूज़ अच्छे हों उसी में जाकर रुकें, आप रिस्क ना लें। उसके बाद आते हैं पाँचवें पॉइंट पे, road trip पे जाने के लिए सबसे ज़रूरी है आपकी गाड़ी, कार। तो अब आ रहे हैं हम लोग कार पे कि कार को अब रेडी कीजिए। कैसे कार को रेडी करना है, तो अगर सर्विसिंग ड्यू है तो उसकी सर्विसिंग करा लीजिए, और अगर सर्विसिंग हो रखी है तो कार को अच्छे से धुलवा करके इसके उसका ऑयल, ब्रेक फ्लूइड, जितने भी फ्लूइड्स हैं, टायर वगैरह सब चेक एक बार चेक करवा लीजिए किसी अच्छे मैकेनिक से या अपना जो भी ऑथोराइज सर्विस सेंटर है वहाँ पे, ताकि आप मेंटली शांत रहें कि हाँ भाई गाड़ी में सब सही है। और मॉडर्न डे जो कार्स हैं वो काफ़ी रिलायबल होती हैं, जल्दी फेल नहीं होती हैं, तो उन पर भरोसा रखें, आपकी कार में कुछ नहीं होगा अनटिल अनलेस कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। और वैसे सूरत में अगर हो भी गया कुछ ख़राब तो चिंता मत करें, हर जगह आजकल हर कार के सर्विस सेंटर अवेलेबल हैं, खास करके जो मेन स्ट्रीम कार है मारुति, हुंडई, फोर्ड, टाटा, ये सब तो क्या है कि इनका शोरूम हर छोटे बड़े शहर में मिल जाता है। तो कहीं प्रॉब्लम हो भी गई तो आप गूगल से नंबर निकालिए, कॉल कीजिए, वो लोग मदद कर देंगे, गाड़ी आराम से आप लेके चले जाइए, कोई प्रॉब्लम होगी सॉल्व हो जाएगी। तो इसका तो टेंशन मत ही लीजिए कि गाड़ी में कुछ गड़बड़ी होगी तो क्या करेंगे, बहुत लोग हेल्प करने के लिए, सब है, पैसे का खेल है, बस चार्ज लगेगा। उसके बाद आता है कि जाने से ठीक एक दो दिन पहले अपनी पैकिंग शुरू कीजिए, क्योंकि आपको शुरू शुरू में आइडिया तो लगेगा नहीं, लेकिन पैकिंग करने में टाइम लगता है, काफ़ी टाइम लगता है। अब क्या-क्या पैकिंग करें, कैसे करें, तो ऑफ कोर्स घूमने जा रहे हैं तो मौसम के हिसाब से कपड़े ले लें, गर्मी सर्दी देख करके। अच्छा, कपड़े लेने के अलावा आपके जो भी मेडिसिन्स हैं, जो भी आप रेगुलर खाते हैं वो ले लें, मेडिसिन्स ज़रूरी हैं। अच्छा, एक दो छोटी-छोटी चीज़ें और बता देता हूँ। अपने बैग में एक दो चम्मच, छोटी-मोटी कटोरी या प्लेट ज़रूर लेके जाएं, ताकि कहीं कुछ बाहर से ख़रीद करके रूम में खाना पड़ा होटल रूम में तो आपके पास प्लेट्स वगैरह रहें। तो ये सब सारी चीज़ें याद रखें। और हम लोग तो क्या करते हैं कि हमारे पास जो है कि एक, उसको क्या बोलते हैं, एक इलेक्ट्रिक केटल अपने साथ रखें। अब इलेक्ट्रिक केटल जो है वो आपको बैग में बहुत छोटा स्पेस लेगा, एक लीटर वाला ख़रीद लें आपको, और वो क्या करेगा कि जहाँ भी आप रुकेंगे वहाँ पे उसमें ईजिली आप पानी गर्म कर सकते हैं। और पानी गर्म करके आप बहुत कुछ हो सकता है भाई, आप मैगी भी उसमें बना सकते हैं, चाय बना सकते हैं। तो ये एक बड़ा यूज़फुल चीज़ रहता है इलेक्ट्रिक केटल। और अगर आपके साथ बच्चे बच्चे हैं तो फिर डायपर वगैरह, बच्चों का बेबी फूड, ये सब जो है ये सब थोड़ा ध्यान से पहले से पैक कर लें, क्योंकि लास्ट मोमेंट में जाते समय हड़बड़ी में ये सारी चीज़ें छूटती हैं। तो एक दो दिन पहले से पैकिंग शुरू करें।
क्योंकि लास्ट डे फिर एक्साइटमेंट में हो सकता है आप जल्दी जल्दी निकल जाएं और कुछ छूट जाए। हाँ, एक चीज़ और ध्यान रखें कि निकलने से पहले घर से कुछ खाना बना के ज़रूर चलें। ना खाना भी दो तरह का हो जाता है, एक तो जो आप इमीडिएट कंज्यूम करेंगे, जैसे पूड़ी सब्जी, पराठा सब्जी कुछ लेके जाएं जो अगले चार छः घंटे में आप खा जाएंगे, और एक कुछ ड्राई टाइप का स्नैक्स बना के ले जाएं, जैसे हम लोग ये नमक पारे बना के ले जाते हैं, निमकी, या बिहार में हमारे ठेकुआ बहुत फेमस है, तो हम लोग ठेकुआ और निमकी बना करके अच्छा खासा एक एक डेढ़ डेढ़ के जी लेके जाते हैं और रास्ते भर यही खाते हैं, तो हमें बाहर का चिप्स विप्स उतना नहीं खरीदना पड़ता है। तो ऊपर से आप कचौड़ी जो है वो बना सकते हैं बिना प्याज वाली, वो भी चार पाँच दिन तक टिक जाती है सफ़र में। तो इससे आपका जो है ना, एक तो घर का खाना है तो हेल्दी भी रहेगा, बाहर का खाने पे कम डिपेंडेंट रहेंगे, और इससे आपका पैसा भी बचेगा, क्योंकि बाहर में हो सकता है किसी किसी दिन आप ब्रेकफास्ट ना करें, आपके घर से जो बना के आप लाएँ हैं उसको खा करके भी रह सकते हैं। तो कुल मिलाकर के यही चार पांच पॉइंट्स हैं। मैं एक बार फिर से रिवाइज़ कर दूँ। फैमिली से एक बार पूछ लीजिए, फिर उसके बाद डेस्टिनेशन डिसाइड कर लीजिए, उसके बाद आपका फाइनेंस है, उसके बाद रूट प्लान कर लीजिए, स्टे अपना बुक कर लीजिए, उसके बाद कार रेडी कर लीजिए, और लास्ट में फिर पैकिंग पे लग जाइए। You are all set to go. और बिलीव कीजिए अपने आप में, अपने फैमिली मेम्बर्स में बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को road trip पे। तो अगर आप road trips पे नहीं जाते हैं या कम जाते हैं तो ज़रूर निकले, और इससे बेहतर कोई तरीका नहीं है इंडिया को एक्सप्लोर करने का। तो इस वीडियो में इतना ही कुछ था बताने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो सही लगा होगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, तो आप comment section में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.